सविको सूपरबात मैसिस पाल मेव समाने हिंदी हम पढ़ रहे थे समाने हिंदी के अंतरगत मीरांबाई के पद इससे पहले हमने पढ़ा था कबीर दास के पद आज हम पढ़ने जा रहे हैं मीरांबाई के पद जो गत वीडियो में हमने अदेहन किया था बताया था कि राम नाम रस पीजे मनवा राम नाम रस पीजे तज कु संग सत संग बेठी हरी चर्चा सुन लिजे काम क्रोध मद लोब को चित से बहाय दीजे राम नाम रस पीजे मनवा राम नाम रस पीजे मेरां के प्रभू गिर्दर नागर तां के रंग में बीजे मेरां भाई आपने आराध्या स्री किर्शन जी को कह रही है कि मैं तो आपके रंग में बीग चुकी हूँ आया है ना तां के रंग में बीजे मैं आपके रंग में रंग चुकी हूँ किते हैं राम नाम रस पीजे आपको राम का नाम का रस का पान करना है क्योंकि और संसार की जो भी जेजे हैं میरा बाई कहती है उन बिन सब जग खारो लागत है और बात सब काच्ची केते हैं स्री कृष्ण जी के बिन संसार सब खारापन लगता है और बात सब कच्ची है तो कहते हैं राम का नाम का रसका पान करना है तो क्या बताया किस परकार से होगा कहते हैं तज कुशंग का संग छोड़ देना है और कहां बेटना है सत संग बेठी सत संग में बेठे और हरी चर्चा सुन लेजे इश्वर की पर्वु के नाम की चर्चा सुनने है और कोई कारिया नहीं करना ये कारिया करना है हरी की चर्चा को सुनना है ये बात कही है मीरा बाई ने कहते हैं कूशंग का साथ छोड़ देना है हमें अच्छी अच्छी बातों को ग्रहन करना है मीरा कहते हैं बूरी चीजों को हमें द्यान में नहीं लाना सार सार को गही थोता दे उड़ाए सार वस्तू लेनी है थोती वस्तू को पास में नहीं जाना वोगी यहां बताये तज कूसंग हमें कूसंग का त्या करना है सत्संग में बेटना है बेट कर क्या करना है हरी के गुल का गान करना है फिर बताया क हमारे जो एक काम क्रोध मतलो बह कारिय सज्ट्रू है यह दुस्मन है इसका निवारन करती हुए कि अधाय वन से इसको बगा देना तो इस पर हमने से परसंग व्याक्या की थी आज देखो हम इनके नया पद है उस पर तर्चा करने जा रहे हैं भज मन चरण कमल अविनासी देखो कि भज मन चरण कमल अविनासी भज मन चरण कमल अविनासी मेरा कहती है भज मन चरण कमल अविनासी जेते दी से दरनी गगन बीच जेते ही दीशे दार्ने गगन बीच तेते ही सब उड़ जाशी सब उड़ जाशी बाजमान चरण कमल अविनाशी मेरा कहती है कि उन चरण रूपी कमलों का ही द्यान देना है अविनाशी पूरुष का इस्वर के चरणकवलों का ही ध्यान देना है और ध्यान देना ही नहीं है और संसार के जो इन आखों से आम देखते हैं यह सब नाश्मान वस्तू है तो कहते हैं इस्वर का ही ध्यान रखना है और कोई ध्यान नहीं रखना तो किते हैं जिस परकार से किते आपको जो दिखाई देती है दर्ती और आकास के बीच में ये एक नए एक दिन सब यहां से नाश्मान हो जाएगा एक नए एक दिन यहां से फना हो जाएगा देखो मेरा ने क्या कहा है केते हैं जेते ही जीसे दरने गगन विच तेते ही उड़ जासी जो आपको ये परलोबन देने वाली वस्तु में दिखाई दे रही है जिसके विशेविकारों में आप पड़े हो ये एक ने एक दिन यहां से आपको यहां से कूच करना पड़ेगा आपको यहां से जाना पड़ेगा तो यह संसार की वस्तु में आपकी काम की नहीं है तो कहते हैं आपको यह की कारिया करना है चरन कामल अविनासी उनके चरन रुपी कमल है उनका ही निवास इस्तान बनाओ और सब चीजे हैं वो नास्मान है परभू का नाम परभू का शेम कावल Аمنण से हमें सचेत करती हुई मीरा ने ये बात कही है क्योंकि संसार में कैते हैं आपको परलुबबन देने वाली जितने भी वस्तू हैं यह एक ने एक दिन यहां से चली जाना है गुर्बाने में भी एक पंक्ती आती है कूर राजा कूर परजा कूर सब संसार कैते हैं राजा भी कूर है परजा भी कूर है संसार सारा कूर का पसारा है क्या बताया कि किस नाल किजे दोस्ती सब जग चलन हार कैते हैं दोस्ती का लाइक भी यहां कोई नहीं है वो भी यहां से एक ने एक दिन सब चले जाएंगे तो यहां दोस्ती करने हैं तो किस से करने हैं चरन कावल अमिनासी शिर कृष्ण जी के चरन रुपी कमल है जो अमिनासी पुरुष है उनसे प्रेम पालो किते दर्ती और गगन के बीच में जो भी आपको दिखाई दे रहा है वो एक ने एक दिन यहां से उड़ जासी यानि यहां से चला जाएगा आगे देखो इस देही का गरबन करना माटी में मिल जासी माटी में मिल जासी किते हैं कि आपने जो देहे दारन कर रखी है इस देहे दारन करने पर आपको एहिकार नहीं करना है कि मैं इतना रूपवान हूँ मैं इतना बल साली हूँ मैं इतना दनवान हूँ इस बात का एहिकार नहीं करना है देखो कि रूप जिसको योवन पर गामन्ड है जिसको रूप सौंद्रिया पर गामन्ड है जिसे बुड़ापा आया तो अपना जो रूप सौंद्रिया है वो दरपन में देखना मुँद देखना पसंद नहीं करता वो डापे में अपने चेरे पे जूरियां पढ़ जाती है तो अपना चेरे है वो दरपन में देखना पसंद नहीं करते तो किस बात का गरब है तो कहते हैं इस देही का गरब नहीं करना इस देहे जो शरीर है इसका कभी एहंकार नहीं करना है ये बात कहिए मीरा बाई ने उमीद अपनाए जाएगा या गुनिकेसा किया जाएगा तो कहते हैं इस देहे का गर्ब ना करना इस देहे जो मेली है ये देहे बहुत कीमती है इसको सही देशा में इसे काम लेना था हम देहे पालने पालने मेरेगे देखो गोड़े को खिलाती है उससे काम भी लेती है हमने इस देह को पालने पालने मिरेगे मीरा कहती है इस देह का गुमा नहीं करना है इस देह में बेट कर हमें क्या करना है परवु का नाम का गान करना है आगे तीसी चोथी पंक्ति में क्या बता है देखो यो संसार चहर की बारी यो संसार तेहर की बारी यो संसार तेहर की बारी सांज पढ़िया उड़ जासी पढ़िया उड़ जासी आगे पंक्ति देखे कहां बेओ बगवां पहन्या गर तज बहेशन्यासी बाजमाने चारन कावल आविनासी जोगी हुई जुगत नहीं जाने जोगी हुई जुगत नहीं जाने उल्टी जनम फिर आशी बाजमान चारन कवल आमिनासी अर्ज करूँ अबला कर जोरे अर्ज करूँ अबला कर जोरे श्याम तुम्हारी दासी अंतिम पंक्ति दे को मेरा के परवु गिर्दर ना कर मीरा के परवु गिर्दर नागर मीरा के परवु गिर्दर नागर काटो जम की फांसी काटो जम की फांसी देखो कि भाज मान चरन कावल अविनासी जेते ही दीसे दरने गगन बीच तेते ही उड़ जासी इस देही का गरवना करना माटी में मिल जासी यो संसार चेहर की बारी शांज पड़्या उड़ जासी कहां बेयो बगवा पहन्यों घर अतज बहे शन्यासी जोगी होई जानी उल्टी जन्म फिर आसी अर्ज करूं अबला कर जोरे श्याम तुमारी दासी मेरां के पर बो गिर्दर नागर काटो जम की फासी कितना महतपुरन पद्ध है ये देखो द्यान से सुनना इस पद्ध को और एक ऐसा परती भी बन जाना चाहिए आपके मस्तिक में कि हमन ने कौन सा पड़ा बजमन चरन कावल अविनासी तो आपको जो भी करवाया जा रहा है वो आपको द्यान में होना चाहिए जैसे कभीर समन हिंदी में कभीर हमने करवाय तो सबसे पहले कौन सा पत्था कि दुने नहीं गाओ मंगला चार हम आई राजा राम बरतार इस परकार से जो भी आपको करवाया जा रहा है उसका लिए आप एक रेजिस्टर रेजिस्टर में आप वो अंकित करें और सात में इसका परतिभीम बन जाना चाहिए परतिभीम तब भी बन पाएगा जब आप इनके परतिलगाव होगा सने होगा प्रेम पालोगे तब अर यह अपने को पढ़ना पड़ेगा आज नहीं तो कल पढ़ना पड़ेगा तो इस सुब काम में देरी क्यों कि हम जो कार्य करने हैं वो पहले ही करने एक साधे सब सदय सब सब जाए रहे में मोल सीची वो फूल यहां तक हमने चर्चा की अब आगे देखो यो संसार चहर की बारी सांज पढ़या सांज पढ़या उड़ जाए यह संसार के देखो आकर्शन के बारे में बताया संसार कैसा है संसार इसा बताया कि दिन में आप देखते हो संस जहां इस रष्टी में दस्टी डालते हो कितना आपको लुबावना लगते हैं आपको कितना आकर्शित करता है और यह संसार है ऐसा है आपको आकर्शित करता है अपनी और लेकिन जब वास्तव में देखें तो संसार है यह इसमें सुनापन है अपना कोई नहीं है अपना जो दुरका साती है अपना जो मीत है अपना जो मीत है वो कौन है परभू है श्री किर्शन है मीरा ने बताया यह संसार चहर की बारी यह संसार ऐसा है चहर पहले यहां दिखाई देती है लेकिन जैसे शंद्या आई श्याम होई बच्चा है अपने पीता के साथ मेले में जाता है चुनना द्यान से अवजये से अवल जैसे मेले में प्रिवेष करता है बच्चे को गौद में उठाते हुए कंदे पे पिटा बिठा लेता है और वह मेले की जो भी वीिवस्तु है वह दिखाता है बच्चा उस चीज को देखता हुआ उस चीज को देखता हुआ मचलता है कभी मिठाई लेने के लिए आतू होता है कभी रंग बिरंगे खिलोने लेने के लिए मचलता है और आचानक बीड मी पिता की अंगोली हाज से छोड़ जाती यह वहीं वही मेला है वही वस्तुवी रंगी मिठाय एंगर, ऐसा के आँ हैं उनकी तरफ losty नेटलता है यह सिर्फ पोकारता हुआ बडो रॉना सेर्णों करने मेल कर संसार ऐसा है जब तक आपका आपके साथ स्री किर्शन है आपके पर्बू है तब तक आपको यह अच्छा लगता है जिसी यह संसार से कूछ करना है यह संसार है यह क्या हो जाएगा आपको अच्छा नहीं लगेगा संध्या हो जाएगी वो कहते है ना आज बच्पन का कोमल जराका पीला पात चार दिन की सुगद चांद ने फिर अंधकार अग्यात इस पर कासिया संसार कि आज बस्पन है तो हमारा सरीर है ये कोमल है कोमल गात गात कासिया सरीर जराका पीला पात जिसे बुडापा आएगा हमारा सरीर पीला पढ़ जाएगा पत्ते की बांती जैसे पत्ता पीला पड़ जाता है तो उसमें क्या होता है वो पत्ता पेड़ से गिर जाता है चार दिन की सुगत चान्दनी यह अपना जो मोज मस्ती के दिन है यह कितनी दिन बताए है चार दिन की फिर अंदकार अग्यात फिर हमें यहां से जाना पड़ेगा वही मेरा ने यहां क यह संसार में आके प्रभू को नाम जपने के लिए, आपने कौन सा वस्तर दालन कर लिए बगवा वस्तर, रंग बिरंगे वस्तर दालन कर लिए इश्वर को प्राप्त करने के लिए लेकिन ऐसा इश्वर है जो रंग बिरंगे कपड़े दालन करने से मेरा निकाय नहीं मिलता क्या बता हैं कहां बेव बगवा पेरे घर तज बेव सन्यासी घर को छोड़ दिया और सन्यासी बन चुके घर को तो त्याग दिया और कहां बन चलेगे सन्यास ले लिया गर संसार को त्याग दिया देखो कहां गया किसको त्याग ना है संसार को थोड़ी त्याग ना है कहते हैं गर में रहो गर से बाहर जोग जुगत की रीट हमें इस परकार से रहना है गर में भी रहना है गर वालों से अलग भी रहना है किस परकार गर में भी रहो गर से अलग है गरवानों से अलग है, जोग जुगत की रिति, जिस परकार से पनियारी पानी लेने के लिए जाती है सिर पर मठका होता है, उबर खवर जगे होती है, सहलियों से बाते करती है लेकिन द्यान का होता है, उस मठके में, उस गडे में, वो नहीं गिरने देती कभी इसी परकास अंसार में रहते हुए उस चरण कमल अविनासी का द्यान रखना है यहां मेरा निकाह है कि बगवा पेने से गर बार त्यागने से इश्विर की प्राप्ति नहीं होते हैं मेरा भाई ने यहां कहा है द्यान से सुना फिर देखो क्या बता है आगे कि जोगी होए जुगत नहीं जाने कहते हैं जोगी बन गया घर घर मांगना शुरू कर दिया यह जुगती नहीं है पर बुप्राप्त करने की जोगी होए जुगत नहीं जाने उल्टी जनम फिर आशी फिर कहते हैं आपका जनम मरन का यह चक्कर है यह समाप्त नहीं होगा फि इसका खाया उसका देना पड़ेगा आज हम किसी के घर में खाना खा लेते हैं उसका भी ब्याद देना पड़ता है यह बताया है देखो हमें यह संसार में मुफत में कोई वस्तु नहीं मिलती तो इसी परकार किसी का खाएगा तो उसको खिलाना पड़ेगा वही मेरा ने यहा से इन पिर आशी फिर आपका जयनम होगा। वही जयनम होगा जो जिससे आपने खाया है, जिसका आपने करद लिया उसको चुकाना पड़ेगा। क्या बताया जोगी हो जुगत नहीं जाने जोगी होके जुगत नहीं जाने जुगत कौन से के परवु प्राप्त करने की आपको यूपती नहीं आई आपने रंग दिरंगे कपड़े पहले गर-गर में भीक्षया मांगनी शुरू कर दे यह नहीं है कभी इरने तु यहां तक कि योग हो भूब कटिन जीवत ही मर जाना इसी अचाह जीवत मर जाओ गर भर मांगू अगर किसी का खाओगे इसका दिना पड़ेगा ये मेरा निया कहा है आगे देखो फिर कहा अर्ज करूं अबला कर जोरे करते हैं मैं आपके लिए निवेदन कर रही हूं चरन का अमना से मेरे परभू स्री किरसन मैं आपके लिए अर्ज कर रही हूं आपके लिए प्राथना कर रही ह तो सबसे पहले नमरता होने चाहिए, देनता होने चाहिए, दास बनना चाहिए, रामा हम दासन दास करीजे, दासों का दास बनता है, तब जाके प्रबु की प्राप्तियों होती है नथा नहीं, यही मेरा नहीं है कहा है, क्या कहा है, मैं तो आपके लिए हाद जोड़ कर अनि कि फांसी केते हैं कि मेरे तो आप गिर्दर नागर हो जम रूपी जो फांसी मेरे है आज इस जनम में आगा में फिर जनम मिलता रहेगा इस जनम की जो फांसी है इसको काड़ दो क्योंकि जिस में हमारा द्यान होता है वही हमारा जनम होता है ये अपने गुरुणन सब्ज नि हम सर्फ बन जाएंगे अगर पूत्रों की तरफ जान हुआ तो कहां जनम लेंगे सुवर का जनम लेंगे क्या पता है अंत काल जो लड़के से मिरे ऐसी चिंता में जो मरे तो सुवर जो बल-बल उत्रे सुवर देखो बच्ची बच्ची गुम रहे हैं पीछे सुवर के जनम म तो कहते है प्रेत की जो नहीं मिलती है गरगर में क्या पितर बनते है यह कहा है तो इसी प्रकार मेरा नहीं कहां केते हैं मेरे यह जनमों का जो चक्क्र है आवागमन चक्र को आप मिटा दो और मेरे को जम रूपी जो फांसी लगी हुई है इसको मिटा दो कौन मिटाएगा दिखाई देते हैं वो सब एक दिन या से चले जाना है इस देह का गरब ना करना इस देह का कभी आपको उइंकार नहीं करना है क्योंकि Andi सब्याइद यह eसम्हट में लाइगा अंदेरे में मिल जाएगा फिर कैते हैं प्रमातमा को प्राप्त करने के आपको बगवे कपड़े पेने और आपने घर को त्याग दिया सिन्यासी बनगे केते हैं यह आपने जोगी तो होगे लेकिन जुगत नहीं जाने आपने और उल्टी जनम फिर आशी फिर आपका जनम का यह चक्कर है यह कभी मिटा नहीं यह आवागमन का चकर आगे से आगे दो आज जनम में अच्छे करम के फिर जनम आगे पिर बताएं अर्ज करों अबला कर जोरे माँ जोड़ कर निवेधन कर रही हूं और क्या बताएं तुम्हारी दासी मैं आपकी क्या हूं दासी हूं फिर मेरा ने नीचे लिखा है लाश्पंक्ती में मेरा के प्रबो आप में ही मेरे को क्या करो समाहित करो तो ये पद था आगामी जो पद है देखो आगामी हम वीडियो में पढ़ेंगे कि दर्स बिन दुखन लागे नेन जब से परभू बिछडे कबू ना पायो चेन फिर बताया कि कल की पर्त पग मग जब जोवत छवी छे मासी रेन मेरा के परभू कब मिलोगे केते हैं कि दुख मेटन सुक देड और फिर बताया है कि मैंने राम रतन धन पायो मैंने राम रतन धन पायो जिसको पाई सुक दुख बोल्यो मन आनन समायो जिसके चोरी कबू नहीं होए एसो रतन धन पायो खर्चो लाग खतम नहीं होए दिन दिन बड़स सवायो मेरा के गिर्दर नागर हार्शी हार्श जसक गायो इसको अबामी वीडियो में हम चर्चा करेंगे एक वीडियो इसके लिए और बनेगा उस वीडियो में हम मीराबाई की जो पद है उनको पढ़ने के प्रियास करेंग असाल असान पद है बड़ा ही मिठे मिठे पद है इनके आप द्यान से सुनो द्यान से समझो इन बातों को तो हमारे एकजाम में भी व्याख्या पूछी जा सकती है महतव पूरन व्याख्या ही एकजाम में व्याख्या मीरा की आएगी तो इस प्रकास से आपको व्याख्या आएगी जो आठंके होगे जिसमें हमने इनका हिंदी इनवाद करना है तो क्या बताया मूल संदेश क्या दिया गया है यह आपको मैंने बताया आज यह हम विराम देते हैं आगामी वीडियो में फिर हम मेरा भाई के पदों के साथ हाजिर होंगे तब तक आप गर पर रहें श क्या है